हेलो मेरे दोस्तों आप लोग सभी कैसे हैं उमीद करता हूँ आप लोग ठीक होंगे मेरा नाम है गौरव पाठक और मेरे चैनल का नाम है जर्णीमैन गौरव और ये वीडियो होने वाली है शैनेगन वीजा के लिए जो कि मैं अभी होके आचुका हूँ जर्मनी जर्मनी से मैंने वीजा लिया था तो चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और बने रही है मेरे साथ इस वीडियो में तो चलिए तो हम बात करने वाले हैं आज जर्मनी वीजा के लिए जर्मनी क्या शैनेगन वीजा के बारे में हम बात करने वाले हैं तो शैनेगन वीजा मैंने कैसे लिया है मैं देख रहा हूं कि बहुत सारे ट्रैवल एजेंट और बहुत सारे मैं देख रहा हूं यूट्यूब पे तो ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं आपको अपना experience बताऊंगा, और अपने दोस्तों का experience बताऊंगा, मैं तो खेर solo trip करके हैं, उसके बाद मेरे दोस्त भी गए हैं, और कुछ solo traveler भी गए हैं, जो fresh passport थे इनके, उनके भी visa लगे हैं, और सब के लगे हैं, और वो भी Germany से लगे हैं, जर्मनी जल्दी से easily visa देता नहीं है, लेकिन वहाँ से भी visa लगे हैं, मैंने मतलब ये videos में देखा था कि आप जर्मनी से apply मत करें, तो खेर मैंने जर्मनी से किया और मेरा visa बहुत easily लग गया, और बहुत कम documents में, अब वो बताते हैं, छे महिनने के इतने लाक रुपे होने चाहिए, इतना मलब आप लोगो डरा देते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, बिल्कुल simple steps आपको बताऊंगा मैं, आपके पास simple से documents क्या-क्या होने चाहिए, चलिए शुरू करते हैं, आपके पास visa application form, सबसे पहले तो आपको photo चाहिए, जो आपके लगेंगे वहाँ पे, और passport और आपका visa application form, और आपकी round trip, मतलब आप जो है, जैसे start कर रहे हैं, जर्मनी से, तो आपको सबसे पहले जर्मनी जाना है, जर्मनी के बाद आप कहाँ पैरिस जाने वाले हैं, फ्रांस जाएं, एंस्टर्डेम जाएं, जहां जा रहे हैं, जितने दिन के लिए, मैं गया था आलियोडेनिज, जर्मनी बर्लीन, बर्लीन से मैं गया हूँ, पॉलेंड, पॉलेंड से मैं गया था, बेल्जियम, बेल्जियम से मैं नीदर्लेंड, और नीदर्लेंड से मैं आया था, इंडिया, जो की direct flight एर इंडिया की start होगी है, तो आपको रिटन फ्लाइट साहिए, ब आपको भी बोल रहा हूँ, डमी टिकट ही लगाना आप भी, कोई booking करने की जर्वातनी है, आपको कोई भी बोल राइट ट्राइवल एजेंट की booking कर डमी टिकट लगाओ, उसके बाद मैंने होटल रिजरवेशन लगाया था, होटल रिजरवेशन भी मैंने वो लगवाय थे जो cancel हो सकते हैं, जिसमें पहले से payment हम नहीं करते हैं, तो मैंने वो लगाया था, हमारा health insurance, वो मैंने करवा लिया था, कुछ 1100-1200 रुपे का हुआ था, और मैंने दिया था ITR, main चीज, ITR मेरी थी, मलब उसमें लिखावा था इनके उसमें, तीन साल की, लेकिन मैंने दो साल की लगाई थी, ITR कुछ खास नहीं थी मेरी, जो मैंने ITR लगाई वो कुछ 6 लाग रुपे के असपास थी, current year की जो लगाई थी, वो 6 लाग की थी, उससे पहली कुछ, पुने 6 लाग अब बात रही कि आपके bank में कितना balance होना चाहिए, तो देखो, आप जितना मर्दी रखो ठीक है, मैं अपने case में बताता हूँ, मेरा जो bank balance है, वो अलग-अलग accounts में divided है, मेरा एक account नहीं है, तो मैंने अपना एक normal account था, तो मैंने उसकी लगा दी, और वो Axis bank का था, और मैं में पैसे कितने थे, में बात यह है, तो मेरे bank में पैसे थे कुछ, शाड़े चाड़ लाग रुपे, तो आप सोच रहे होंगे यार, यह तो लोग बताते हैं कि 7 लाग होने चाहिए, 8 लाग होने चाहिए, 10 लाग होने चाहिए, 6 महिने पुराने होने चाहिए, ऐसा कुछ चाड़ी पांच पांच पाँटी से चोटी में घाना है तो तो भी मैं उससे कर रहा था और वीच-बीच में मैंने अपने कभी दोस्तों से 10,000 रुपे, 8,000 रुपे, 7,000 रुपे उनने कैश दे के अपने अकाउंट में डलवा दिये थे लेकिन अलग-अलग सी एक ही से नहीं और ऐसे नहीं कि 10,000 डलवाया है 20,000 जैसे 7,200 डलवा लिए 11,200 डलवा दिये इस तरह से मतलब राउंड फिगर में नहीं डलवाया मैंने मैंने 10,000-20,000 ऐसा कोई वो नहीं डलवाया अमाउंड तो बस यह था और मैंने एक ट्रेवल अजंट किया और मैंने ये सारे डॉक्यमेंट्स उने दिये उन्होंने बुझे बोला ट्रैवल एजेंट वो ही सब करते हैं सर ये डॉक्यमेंट्स ये हैं कुछ ये बढ़ा दो पैथे कम से कम 6 मंत की आप अपनी बैंक स्टेट मैंने का नहीं मेरे पास ये डॉक्यमेंट्स हैं आप लगा दीजिए और कोई प्राब्लम नहीं है वीजा रिजेक्ट होगा हो जाएगा मैं वहाँ पर घूमने जा रहा हूँ मैं कोई क्रिमनल नहीं हूँ मैं पहले भी ट्रैवल कर चुका हूँ और कंट्री लेकिन हाँ मैंने अभी तह कोई ऐसी कंट्री ट्रैवल नहीं किये जिसमें पहले से documents देने हो, मैंने हमेशा on arrival visa वाली ही country ट्रैवल कियें ज्यादा तर या फिर कोई एक आधी country जिनके जैसे दुबाई वगरा तिंगापुर जिनके visa easily लग जाते हैं देखा जाएगा जो आपका visa देखते हैं वीजा जो देते हैं वह देखेंगे आपका cover letter cover letter में आपने क्या दिया हुआ है तो cover letter मैंने क्या बनाया था cover letter मैंने बनाया था कि मैं मैं traveler हूँ एक और मैं solo trip कर रहा हूँ यह वाला और कुछ 12 दिन के लिए जाना चाहता हूँ यह मेरी tickets है यह मेरे hotel reservation है मैंने सारे को documents दे दिये हैं अपनी ITR दे दी है अपनी bank statement दे दी है और मैं आपकी beautiful country गोम ले जाना चाहता हूँ और Germany से ही मैं क्यों ले रहा हूँ तो यह सब कुछ मैंने उसमें mention नहीं था मला जैसे आपको मेरे ट्रेवल एजन ने बोला कि इसमें भी mention कर देते कि हम Germany से क्यों ले रहे हैं हम स्यूजय लेंड से क्यों ले रहे हैं यहां से क्यों नहीं मैंने का नहीं क्या जर्मनी तो आप शहता हूँ और मेरी जो income है वह ज्यादा है लेकिन उस पर टैक्स नहीं लगता क्योंकि वह donation income है मैंने उसमें ऐसे लिखती है क्योंकि donation income है तो इसमें लगता है और उसका कोई प्रूफ नहीं होता तो मैंने बोला मेरे पास donation सारी cash में आती है और उसके ओपर कोई भी ने लिख दिया और 10 थेंक्यू और ये वह नीचे अपने साइन वगएरा करके सब हाँ मैंने अपना एक लेटर हैड बनवा दिया था जो कि मैंने अपने गॉरव पाठक के नाम से बनाया था तो में उसमाने बनाया कोई भी आपको बना के देदेगा लेटर हैड पे वब अपर जो भी आपका नाम है आपने नाम से बनवा लेन और नीचे अपने फोनंबर वग रगरा हुजा आप लेटर हैड है आपका व्यूक्रफ मार्केट में गिया अपने लेडर le हैडď बनवा आ करवा के और देखें अब देखें तीन महिने के मैंने वह दिये है बैंक स्टेट्मेंट इतर भी कोई खास नहीं है उसके बाद सब्मिट होने के बाद 10 डेस के बाद मेरे पास कॉल आता है तो मैंने वी एफस डैली से अपलाई किया था लेकिन मेरा जो पासपोर्ट है वह गय कि सर हम आपको जो है पिछले दस दिन से एक हफते से शायद ऐसे ही बोला कि कॉल करने की कोशिश कर रहे है और आपका कॉल लगनी रहा है शायद आप सीरियस भी है अपना वीजा के लेके मैंने बोला मैं मैं लद्दाक ट्रिप पे गया वा था इसलिए मेरा वीजा लगनी से तो महां से क्यों अप्लाई किया है अपने और किसी कंट्री से क्यों नहीं किया है मैंने बुझ अपॉइंट्मेंट जर्मनी का पहले मिल रहा तो मैंने जर्मनी का कर दिया मैंने पहले भी ट्रेवल कर चुक हूं गुझे यरोप जाना है वह जर्मनी हो फ्रांस हो सब के बारे में बताया है मैंने करते क्या हो मैंने का मैंने उसमें मैंने आपको बता रखा है क्या होती है मैंने का मैं डोनेशन इंकम क्या होती है मैंने का मैं डोनेशन इंकम आती है हमारे पूर्वो जोगा वर कहिए और जैसे हमारी गद्दी होती है ऐसे इस तरह से हमोते मै मैंने बोला कि हमारी हम पंडित हैं और हमारे पास donation income आती है ऐसे मैं आरी द्वार में रहता हूं तो समझ भी करी कहा कहा रुखने वाले हो किस होटल में रुखने वाले हो तो मैंने उन्हें बताया करी होटल तो बर्लीन से बहुत दूर है मैंने का हां मैं बर्लीन से काफी लगया है डसल्डॉफ जा रहा हूं यसमें लेकिन बर्लीन और फ््रेंग्फर्ट लिखला है मैंने कर देक्षरесा नहीं वाली है तो इतना टाइम नहीं होता कि मैं को वीज़े खुश से करा लो ? तो नोग 21 तो ापने आप लाइं पार्ल देसी तो दुमई विजा घर की तो आपने दिया होटल आपने प्सabyte किया है सिल्प्राइब तो जया होते हैं पुर OGs अ क्जिया है कोड़ वीशत है बोड़ा मैं प्लाइब्छे झाओं नहींग टाई आप बोलते हैं, ट्रेवल एजंट का मैं नंबर या उसे कॉन्टरेंस पर ले लेता हूँ, मैंने मेरे पास सीरियसली टाइम नहीं होता, तो यह है, बाकी मैं आपके, मैंने बोला कि मैं गूमने जाना जा रहा हूँ, मैं तो ट्रेवलर हूँ, आप मेरा पासपोर्ट इस्ट् आप की करूँ हूँ, और थोटशी अपने ट्रेवल इस्ट्री अच्छी करके, अपने डॉक्यूमेंट्स अच्छे करके, तो तो कहने लगी अच्छा, कहीड हरी हरिद्वार में कहां रहते हैं, रही हूँ हमें एक बार, बाअख वाओ, मैंने आप आप आईये, और विजि अच्छा लगा, मुई लेगी, मैंने ठीक है फिर बस इतनी बात करके उन्होंने कॉल कट कर दिया, उसके बाद फिर वन वीक हो गया, 10 देज हो गया, मैं परिशान हो गया, वीजा नहीं आ रहा है, उसके बाद मेरे पास कोरियर आता है, मैं ता उस दिन से बाहर, तो फिर मैं मैं वापीस आता हूं, मैं अपना कॉरियर लेता हूं, कॉरियर लेने के बाद मैं समझगी है, वीजा आ गया, तो हैलम मैंने यही सोचा कि मेरा वीजा रिजक्ट हो है, कोई बात नहीं है, मैंने दीरे धीरे ऑई आ खौला, और पासपोर्ट खोल, मैं सबसे लस्ट पेज प इतना ज्यादे खुश मज़ा आगया आप देखिये मैं आपको दिखाता हूं यह मेरा वीजा है तेख रहे हैं यह वीजा है मेरा यह जर्मनी से लगाए मेरा और मैं होके आए चुका हूं तो बस यह सिंपल से स्टेप से तो बिलकुल मत घब रहे हैं जो मैंने देखा दुबारे मेरी वेडियो देख लीजिए सिंपल से ही होते हैं मेन बात होती है सब की अटक जाती है लिए इ fare करद़ी से 25 में अब बनाना थे अपको नहीं होताँ अगर आप बोलते में थाइलेंड गया हो और अप जा sík अशी से जाई वह स्टिकर वीजा लगाल आप ऐसी कंट्री जाई फ00क तो मैं आपको बोलुंआ अप कांपोडीया आप मेलेलेसिया जा कि यह बहुत अच्छी जला है, आप सिंगापूर जाईए, ने पशामी डारे तो सिंगापूर से फिलिपिन जरूर जाए, अगर आपके बाब सिंगापूर का visa मिल गए आपको, तो सिंगापूर का visa बीजा इंट्री वीजा मिलता है, और इस मिल एंट्री वीजा पे आप roll 15-day क का free of cost वीजा ले सकते हैं मला आपको इंडिया से रिजाल्ट लेने की फिलिपीन्स की कोई जरुवत नहीं है आप सिधा जो है सिंगापूर का वीजा लीजिए सिंगापूर जाइए एक दिन रुकिए और सिधा महा से फिलिपीन्स जाइए और लीजिए फिलिपीन्सका ओनीला में उत्रेगी फ्लाइट मेरे क्याल से इज़ेस फ्लाइट मेरे खश्याइब से बिल सकती है अगर आप तो फिर या थे ताइवां अरव फैलिपिन्स की बहुत अच्छाओ अच्छा ड्रियू स्ट्रि मिली है और इसे समया भात पासपॉर्ट में ्को बिल्स्ट से बटाऊंगा अब अधेया तो और लोकशा वीजा रहा हूँ जहाँ पर वीजा on arrival है और free of cost वीजा है और जहां की फ्लाइट आपको गौवा से भी सस्ति पढ़ने वाली है यकीन मानिए महाँकी फ्लाइट आपको 10,500 रूपीज में मिलने वाली है up and down वो एक ऐफी country है जहां की flight है हमेशा mostly 30,000, 35,000, 32,000 कम से कम 28,000 की flight है आती है वहां की flight आपको सिर्फ मिलेगी साड़े दस हजार में मैं अभी book कर लेना मैं आद दो दिन बाद वीडियो वो भी डालूँआ कल मैं फिलाल टर्की की वीडियो डालूँआ एक छोटी सी 3-4-5 मिनिट की वीडियो डालूँआ उसके बाद मैं वो उससे next day वहां की डालने वाला हूँ तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में और मेरे चैनल को यार सब्सक्राइब लाइक कर देना अगर अच्छी लगे नहीं करना तो डिसलाइक का बटन भी ढोक के जाना चलो बाई